हेलो फ्रेंड्स तो इस वीडियो में मैं आपको 10 minutes Rule बताने वाली हूँ, जिसमें मैं आपको 10 हैबिट्स भी बताऊँगी, जिसको आप अगर डेली 10 मिनट्स करोगे तो आपकी जो ब्रेन पावर है वो इम्प्रूव होगी, जिससे आप लेज़ी फील नहीं करोगे। और ये जो 10 मिनट्स है, अगर आप डेली इसे करोगे तो आप मेंटली और फिज़िकली फ़िट रहोगे। तो आइए जानते हैं कि ये 10 minutes Rule क्या है। तो वीडियो को शुरू करने से चैनल पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो। तो नंबर वन पे है drink a glass of water. जब आप सुबह सो के उठते हैं तो आपको एक गिलास पानी पीना है या फिर आप एक गिलास से ज़्यादा पानी पी सकते हैं। होता क्या है कि जब हम छः से सात घंटे की या फिर सात से आठ घंटे की जब हम नींद लेते हैं, उसके बाद हम जब सुबह उठते हैं तो हमारे बॉडी जो डी होता है, जो डिहाइड्रेट में चला जाता है, तो हमारी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है, जिसके कारण जब हम सुबह उठते हैं सो के तो कभी-कभी हमें हेडेक फ़ील होता है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन फ़ील होता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि जब आप सुबह उठें तो आप सबसे पहले एक गिलास पानी या फिर दो गिलास पानी पिए, ठीक है। पानी पीने से क्या होता है कि आपका जो ब्रेन होता है वो एकदम एनर्जेटिक फील होता है। हमारे ब्रेन में सेवेंटी परसेंट वाटर होता है। तो आप सोच सकते हैं कि जब आप रात में सो के, सॉरी, जब आप सुबह सो के उठते हैं तो आपके ब्रेन को कितनी ज़्यादा ज़रूरत होती है पानी की। तो हमें एक गिलास पानी सुबह पीना चाहिए। और अगर आप सिर्फ सिंपल वाटर नहीं पी सकते हैं तो आप उसमें लेमन को डाल के पी सकते हैं। और सबसे अच्छी जो चीज़ है जो मैं भी यूज़ करती हूँ वो है तांबे के बॉटल, सॉरी, तांबे में के बर्तन में आपको पानी रखना है और उसको रात में ही रखना है। और वो पानी आपको कब पीना है? सुबह में पीना है। मतलब रात में रखा हुआ पानी उसको आपको सुबह पीना है सो के उठने के बाद। Number second, make your bed. तो सभी जब हम सुबह उठते हैं तो हमें अपने बेड को ठीक करना चाहिए। और ये एक कहावत भी है कि अगर आप दुनिया को जीतना चाहते हो तो सबसे पहले आपको अपने बेड को ठीक करना होता है। मतलब दुनिया को चेंज करना है तो आप अपने बेड को पहले ठीक कीजिए। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जब आप सुबह उठें सो के तो आप अपने बेड को खुद ठीक करें, ना कि आप दूसरों पे छोड़ें। तो नंबर थ्री पे आता है लिसन म्यूज़िक। सो जब आप सुबह उठते हो तो आप फ्रेशन अप होते हो, उसके बाद आप अपने बेड को ठीक करते हो, उसके बाद आपको क्या करना है, म्यूज़िक सुनना है। म्यूज़िक में काम म्यूज़िक सुनना है, सूथिंग म्यूज़िक, मतलब जो बहुत रिलैक्सेसिंग म्यूज़िक हो। आपको बहुत ज़्यादा कोई पार्टी म्यूज़िक नहीं सुनना है, आपको बहुत ज़्यादा कुछ एंग्री म्यूज़िक नहीं सुनना है, लाउड आवाज़ में नहीं सुनना है, बहुत ही आपको माइल्ड सॉन्ग सुनना है। इसके सॉन्ग सुनने के पीछे रीज़न ये है कि जो आपका मूड है वो बहुत रिलैक्स हो, आप बहुत शांत हो। क्योंकि जैसे हम दिन की शुरुआत करते हैं, जो जो चीज़ें हमारे माइंड में चलती है पूरा दिन हमारा उसी पे डिपेंड करता है। तो हमें म्यूज़िक बहुत हार्श, बहुत पार्टी वियर, लाउड म्यूज़िक नहीं सुनना है, हमें बहुत रिलैक्स म्यूज़िक सुनना है।
Number four, read something inspiring. So आप जब अपने मॉर्निंग के रूटीन्स करते हैं तो म्यूज़िक सुनने के बाद आप ये कीजिए कि आप कुछ इंस्पायरिंग सुनिए, मतलब इंस्पायरिंग सुनिए या फिर इंस्पायरिंग पढ़िए। इसके पीछे रीज़न ये है कि अगर जब आप कुछ अच्छा पढ़ेंगे तो आप कुछ अच्छा सोचेंगे। सो, पढ़ना बहुत ज़रूरी है और आप कुछ ऐसे नॉवल देखिए, कुछ ऐसी ऐसी बुक्स पढ़िए जो ज़्यादा लंबी ना हो, एक या दो पेज की हो, उसी में वो स्टोरी ख़त्म हो जाती है। ज़्यादा लंबी बुक्स पढ़ने से आप चैप्टर को क्लोज़ नहीं कर पाइएगा बहुत जल्दी, आप उस पर बहुत दिन तक अटके रहिएगा। तो आप अपने दस मिनट के अंदर आप एक स्टोरी पढ़ सकते हैं। सो नेक्स्ट पॉइंट है नंबर फाइव, डीप ब्रीथिंग। ज़्यादातर लोगों में क्या होता है कि 10 मिनट भी एक्सरसाइज करना उन लोग ने उन लोग के लिए बहुत मुश्किल होता है। तो बहुत इजी है डीप ब्रीथिंग। डीप ब्रीथिंग में आपको सांस लेना है और सांस छोड़ना है। इससे क्या होता है, आपका सोचने की शक्ति अच्छी हो जाती है, आपकी जो एंग्जाइटी होती है वो कम हो जाती है, आप एकदम काम फील करते हो। और तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप 10 मिनट्स इसको ज़रूर करें, ये आपके हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होती है। और जब भी आप डीप ब्रीथिंग डीप ब्रीथिंग करें तो आप खुले हवा में करें। अगर आप बंद रू आप रूम में करते हैं तो उनके विंडो एंड गेट वगैरह जो है, डोर वगैरह, उसको ओपन करके आप डीप ब्रीथिंग करें, ये आपके हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है move your body. Number six, move your body. तो मूव your body में आपको अपनी बॉडी को स्ट्रेचिंग करनी है, ज़्यादा नहीं करना, आपको सिर्फ 10 मिनट्स करना है, जो कि बहुत ज़रूरी है। स्ट्रेचिंग करने से क्या होते हैं कि आपके जो बॉडी में जो पेन वगैरह होते हैं वो धीरे धीरे आपके ख़त्म होंगे। ज़्यादा नहीं, आपको 10 मिनट्स करना है, बहुत हल्के से स्ट्रेचिंग करनी है अपनी बॉडी को, because stretching बहुत ज़रूरी होती है। हम काम वगैरह करते हैं, उसके बाद हम खाना वाना खा के सो जाते हैं, जो कि गलत है। तो मॉर्निंग में आपको करना है। नंबर सेवन है टेक सनलाइट। आमतौर पे क्या होता है कि हम सुबह का जो हमारा शेड्यूल होता है, हम ऑफिस के लिए तैयार होते हैं, मतलब उसके पहले हमने ब्रेकफास्ट वगैरह किया, तो हमें सनलाइट नहीं मिलती है। सनलाइट हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होती है और साथ ही हमें विटामिन डी भी मिलती है सनलाइट से, जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है, हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। एंड हमारे ब्रेन में सेरोटोनिन नाम का एक केमिकल होता है, जिससे सनलाइट से वो सेरोटोनिन नाम का केमिकल इंक्रीज़ होता है, जो कि हमारे ब्रेन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो सनलाइट 10 मिनट्स बहुत ज़रूरी है। Number eight, take cold shower. अगर ठंडी नहीं है तो आपको ठंडा पानी से नहाना आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फील करवा सकता है। ये आपकी नींद को भगाता है, आपको बहुत फ्रेश फील करवाता है।
इससे आपका एनर्जी लेवल बढ़ता है और आपके माइंड को ये पूरा क्लियर करता है। और रिसर्चेस में देखा गया है कि कोल्ड शावर लेने से जो आपकी बॉडी में वाइट ब्लड सेल होता है, वो अच्छे से फ्लो करता है। Number nine, plan your day. जब आप सुबह उठते हो, आप फ्रेशन अप होते हो, नाश्ता करते हो, उसके बाद आपका जो मेन काम होता है वो होता है प्लान your day. तो हम अपना दिन प्लान करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। अदरवाइज़ हम अपना दिन प्लान नहीं करते हैं तो फिर हम, हमारी चीज़ें, हमारे साथ जो भी चीज़ें होती हैं वो बहुत ऊपर नीचे होती है। तो आप अपना दिन ज़रूर प्लान करें। अगर आप अपना दिन प्लान करेंगे तो उसके मुताबिक आपकी, आपने जो भी चीज़ें सोची है दिन के लिए वो सारी आपकी ऑटोमेटिक हो जाएगी स्टेप बाय स्टेप। तो अपना दिन आप ज़रूर प्लान किया करें, जो आपके हैबिट में होना चाहिए 10 मिनट्स में। नंबर 10 है रिफ्लेक्शन। दोस्तों क्या होता है कि जब हम सुबह सो के उठते हैं तो सबसे पहले ध्यान हमारे मोबाइल की तरफ जाता है। तो आप मोबाइल को ना छू के आप 10 मिनट अपने बारे में सोचिए, अपनी लाइफ के बारे में सोचिए कि आपको क्या करना है। मतलब इंसान अपने बारे में नहीं सोचता है, हर चीज़ों में व्यस्त रहता है। तो सिर्फ 10 मिनट आप अपने बारे में सोचिए। वो अपने बारे में सोचना आपका एक हैबिट हो जाएगा, तो डेली आप 10 मिनट्स अपने बारे में सोचेंगे, जो कि आपके लाइफ के लिए बहुत अच्छा साबित हो।